जय जय श्री राधे कृष्ण मित्रों, कैसे हो आप सभी। परमपिता परमेश्वर जी से प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी अपने अपने घरों में कुशल मंगल से होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बारह राशियों का हाल जानेंगे, राशिफल के बारे में मैं बताऊंगी। सबसे पहले मैं पंचांग की बात कर लेती हूँ। आज शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है, गुप्त नवरात्र चल रहे हैं। अष्टम तिथि पर माँ गौरी को हम प्रणाम करके दिन की शुरुआत करते हैं। दिन रविवार और दिन के स्वामी सूर्यदेव जी हैं। आज सभी सूर्यदेव जी को प्रणाम करते हुए उनको जल अर्पित करेंगे, अर्घ देंगे और सूर्य आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करके उन्हें मनाएंगे। हस्ता नक्षत्र है, पहले पूर्वा फाल्गुनी था सुबह आठ बजकर तीस मिनट पर तक और उसके बाद में हस्ता नक्षत्र आरंभ हो गया है जिसके लॉर्ड मून है। राहु काल का समय शाम को पाँच बजे से लेकर छः बजे छः बजकर तीस मिनट तक है। राहु काल में कोई भी शुभ कार्य की आप आरंभ मत करिएगा। अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट से लेकर बारह बजे तक बारह बजकर तीस मिनट तक है। इस काल में आप जो भी काम करेंगे, हरि के प्रिय समय है ये, आपके काम बनते चले जाएंगे। सबसे पहले मैं बात कर लेती हूँ मेष राशि की। मेष राशि वालों ने आज बहुत सावधानी से काम लेना है, क्रोध बिल्कुल भी नहीं करना है। दिन भर अपने क्रोध पर शांति रखनी है। ज़्यादा से ज़्यादा जल पीजिएगा, पानी पीजिएगा और हो सके तो लाल जैसे कि रूह अफ़ज़ा आती है मार्केट में, वो बना करके आप किसी नीडी वन को दान करिएगा, उनको पिलाइएगा, आपके क्रोध में शांति मिलेगी। आप अगर स्टूडेंट हो तो क्रोध की वजह से आपकी पढ़ाई में आज प्रॉब्लम हो सकती है। आप घर पे हो, छुट्टी पर हो तो आपस ही घर पे विवाद हो सकता है, इसीलिए बहुत सोच समझकर कोई भी निर्णय भी लीजिएगा। अगर ऑनलाइन आप कोई वर्क कर रहे हैं, कहीं सिग्नेचर्स वगैरह करना है, किसी नई डील के बारे में सोच रहे हैं तो बहुत सावधानी से आपने देखना है। लविंग रिलेशनशिप में थोड़े से मतभेद हो सकते हैं क्योंकि आपकी अपनी ही वाणी थोड़ी सी आज क्रूर होने वाली है। इसके लिए आप शरबत का दान कीजिए और ख़ुद बिल्कुल भी मत पीजिएगा रेड कलर का रूह अफ़ज़ा का शरबत या कोई भी पीने वाली चीज़ आप रेड कलर की मत पीजिएगा। मैरिड लाइफ में आपका समय नॉर्मल रहेगा। पत्नी की बात सुनिएगा और एक दूसरे की सलाह के साथ चलिएगा। कुटुंब में समय आपका सही रहेगा। अपने छोटे बड़े भाई बहनों को थोड़ा सा देखिएगा, आपके लिए सही और अति उत्तम है। यात्रा करने से आप थोड़ा सा अवॉइडिंग करिएगा, यात्रा मत करिएगा। और then लेन का काम, जैसे कि किसी को पैसा अगर आपने उधार देना है तो बहुत सोच समझ के लिए करिएगा, अदरवाइज़ आपका पैसा फंस जाएगा, वापस आपको नहीं मिलेगा। सेहत का आपने खास ख्याल रखना है, खाने पीने का आपने ध्यान रखना है, सेहत अपने आप सही रहेगी। ब्लड रिलेटेड अगर आपकी कोई भी समस्या चल रही है आपके जीवन में तो वो सुधार होने के चांसेस है। हनुमान चालीसा का पाठ करिएगा, आपके लिए अति उत्तम है। आज से ये पाठ करके अगर आप फोर्टी डेज़ तक पाठ करते रहेंगे तो आपकी हेल्थ भी सही रहेगी, क्रोध भी शांत होगा, आपकी हर समस्या भी सॉल्व हो जाएगी और जो स्टूडेंट्स हैं उनको पढ़ाई करने में भी सफलता मिलेगी। अब मैं बात कर लेती हूँ आपके लकी कलर की। आपका लकी कलर लाल है और जो भाग्यांक है वो एक है। अब मैं बात कर लेती हूँ वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों के जीवन में बदलाव दिख रहा है आज। बदलाव किसी के साथ भी हो सकता है। अगर आप स्टूडेंट हो, आप अपनी पढ़ाई के क्षेत्र में बदलाव कर सकते हो। आज आपका दिन समय सही है, बस थोड़ी सी बुद्धिमत्ता के साथ काम लीजिएगा और जो कुछ भी आपने करना है अपने पेरेंट्स की सलाह लेकर के करिएगा तो आपके लिए सही रहेगा। माता पिता की सलाह लेकर के आप जब भी अपनी कोई स्टडी रिलेटेड कोई भी चीज़ में आप बदलाव करेंगे आपके लिए अति उत्तम होगा। लव रिलेशनशिप में हो और बहुत दिनों से दुखी हो, आपका लव अफेयर टूट गया है, तो आज अपने आप को बदल लीजिए, अपने कैरियर की तरफ ध्यान दीजिए, आज आपके सफलता कदम चूमेगी। अगर आप मैरिड लाइफ में हो, आप बहुत दिनों से दुख पा रहे थे, हो सकता है कि आप अपने पति को छोड़ करके अपने मायके में बैठे हो या फिर पति आपसे दूर चले गया हो किसी न किसी वजह से, तो आज आप संकल्प लेकर के महागौरी के आगे जब प्रणाम करेंगे और उन्हें खीर या निवेद का भोग लगाएंगे, आपकी ये समस्या धीरे धीरे दूर होनी शुरू हो जाएगी। बदलाव चाहिए आपकी अपनी सोच में, आपके अपने अनुभव में। लाइफ में जब हम ठोकर खाते हैं, दुखी होते हैं, तो जो हमें अनुभव एक्सपीरियंस मिलता है, चाहे वो कार्य क्षेत्र में हो, चाहे जॉब वर्किंग एरिया में हो, चाहे लविंग में हो, चाहे बिजनेस में हो या फिर चाहे स्टडी में हो, उस अनुभव के सहारे, उस लाइफ एक्सपीरियंस के सहारे आज आप जो भी काम करने शुरू करेंगे, जो भी डिसीजन लेंगे, जो भी प्लानिंग आप बनाओगे, आपको उसमें सफलता मिलेगी। शेयर मार्केटिंग में अगर आप पैसा लगा रहे हो तो बहुत सोच समझ कर आप निषेध करिएगा, अदरवाइज़ आपके लॉसेस होने के चांसेस दिख रहे हैं यहाँ पर। बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करिएगा, फैमिली के टाइम साथ स्पेंड करिएगा, आपके लिए सही रहेगा। आपका लकी कलर मेरून है और आपका लकी जो भाग्यांक है वो आपका टू है। अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा। अब मैं बात कर लेती हूँ वृषभ राशि के बाद मिथुन राशि की। आपके जो भी काम हैं वो अभी पूरे होते हुए दिखाई दे रहे हैं, बस थोड़ी सी जल्दबाजी मत करिएगा, संयमता से काम रखिए, भरोसा रखिए ईश्वर पर, अपने आप पर सेल्फ कॉन्फिडेंस रखिए, आपके सभी कार्य बनते चले जाएंगे। आज आपकी अगर नौकरी छूट गई है और या आप अपनी नौकरी में बदलाव चाहते हैं या फिर आप प्रमोशन चाहते हैं, अपने बॉस के साथ में आप टेलीफोनिक पे बात करेंगे, आपका काम बन जाएगा। आप जहां काम करते थे अपने पुराने कलीग्स के साथ में मिलकर के आप बात करेंगे तो आपको नई नौकरी भी मिल जाएगी। आज आपके कोई भी पुराने दोस्त आपकी हेल्प करेंगे, आपके कज़न्स आज आपकी हेल्प करेंगे, उनकी हेल्प ज़रूर लीजिएगा, छोटे भाई बहनों की मदद लीजिएगा, उनके साथ टाइम स्पेंड करिएगा, आपका मन भी शांत हो जाएगा और जो भी आपकी लाइफ की प्रॉब्लम है वो सॉल्व होने का आज दिन है।
लविंग रिलेशनशिप में देखा जाए तो थोड़ी सी मतभेद हो जाएगी, लेकिन शाम के बाद वो मतभेद प्यार में बदल जाएगी। हस्बैंड वाइफ को अगर हम हस्बैंड वाइफ के रिलेशन की बात करें तो एक दूसरे को टाइम दीजिए, समझिए और अपने बड़ों के आज आशीर्वाद लेना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और जो सुहागने हैं वो आज श्रृंगार करके माँ भगवती का दर्शन करने जाए मंदिर में अपने पति के साथ, तो आपके प्रेम संबंध में अच्छा रिजल्ट आएगा। आपको संतान की भी प्राप्ति होगी। माँ भगवती से आज प्रार्थना करिएगा। बिजनेस सेक्टर में दिन बिल्कुल सही है। बिजनेस वालों के लिए ये दिन अच्छा है। जॉब के लिए मैंने बता ही दिया है, आप बातचीत कर सकते हैं। जॉब छोड़ने की अभी मत सोचिएगा, बदलाव करने की बिल्कुल भी मत सोचिएगा। पहले आप अच्छी जॉब और देख लीजिए, प्रमोशन जहाँ पे आपको ज़्यादा मिलता है, सैलरी जहाँ पे आपके इंक्रीमेंट इंक्रीमेंट होती है, उसके बाद ये जॉब छोड़ने का आप सोचिएगा। आपका लकी कलर है येलो, पीला, और आपका लकी अंक है, जो आपका भाग्य अंक है वो है वन। मिथुन राशि के बाद मैं अब बात कर लेती हूँ कर्क राशि की। कर्क राशि वालों, आज आपके बिगड़े काम बनेंगे। आप इतने दिनों से जो अपनी सिर खपाई कर रहे थे किसी एक काम को लेकर, आप अगर अपने प्यार को लेकर, अपनी स्टडी को लेकर, अपने जॉब को लेकर, अपने परिवार में जो भी आपकी प्रॉब्लम चल रही थी, आज वो सॉल्व हो गई। आज आप डिसीजंस लोगे, आपकी डिसीजंस की सुनवाई होगी, चाहे वो परिवार में हो, अगर आप स्टूडेंट हो अपने पेरेंट्स से अपनी बात रख सकते हो, एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ आप कर सकते हो, कला वगैरह में जैसे संगीत हो गया, पेंटिंग हो गया, डांसिंग हो गया, अगर इसके लिए आप अपने पेरेंट्स को मना रहे थे और वो नहीं मान रहे थे, आज वो मान जाएंगे, आप बात कर लीजिएगा। लेकिन राहु काल में पाँच बजे से छः बजकर तीस मिनट के समय के बीच में कोई नया काम मत करिएगा, आज बात मत करिएगा, आपकी सुनवाई नहीं होगी, उससे पहले हो जाएगी। लविंग रिलेशनशिप में हो तो सही है आपके लिए, बस कोई गलत फहमी हो सकती है, वो भी तीसरे इंसान के कारण, तो इस गलत फहमी से आप बिल्कुल बचिएगा और अपनी मैरिड लाइफ को भी संभाल के रखिएगा। माँ भगवती की आज आराधना कीजिए, मेडिटेशन करिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जो भी आपकी मन की अशांति है, आप दुखी हो, पीड़ित हो, वो अशांति आपकी दूर हो जाएगी सिर्फ एक मेडिटेशन करने से। विश्वास रखिए, आपके सभी काम धीरे धीरे बनेंगे। अभी अपने पर विश्वास रखिए और अपनों के साथ चलिए। अपने माता की ज़रूर सलाह लेकर कोई भी काम आरंभ करना है तो आप करिएगा, आपको सक्सेस मिलेगी। सेहत की बात कर ली जाए तो थोड़ी सी ख़राब हो सकती है, कफ की प्रॉब्लम आज आपको सता सकती है, तो ज़्यादा आप ठंडा पानी न पीजिएगा बर्फ़ डाल करके, अदरवाइज़ आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अब मैं बात कर लेती हूँ कर्क राशि के बाद कर्क राशि के बाद अब मैं बात कर लेती हूँ सिंह राशि की। आपके आज के आज की व्यवस्था बहुत अति उत्तम रहेगी। आज आपने जो भी प्लानिंग्स किए हुए हैं, कितने दिनों से तो वैसे आप करके आ रहे थे, बट आज आपने जो भी प्लानिंग्स की हैं, अपनी डायरी में जो चीज़ें नोट डाउन की हैं कि मैं कल ये करूँगा, परसों ये करूँगा, तो वो आज आपका टाइम बहुत अच्छा है। अगर आज ही आप अपनी प्लानिंग एग्जीक्यूट करना चाहते हो तो बहुत शुभ दिन है। सोना आप खरीदना चाहते हो या सोना सेल करना चाहते हो, वैसे तो मार्केट्स वगैरह आज क्लोज है, बट आप ऑनलाइन डीलिंग अगर करना चाहते हो तो आपके लिए अति उत्तम दिन है, आप ये कर सकते हो। सूर्य आदित्य हृदय का स्तोत्र पढ़िएगा, इससे आपके अंदर जो थोड़ी सी ज़्यादा ऊर्जा आ रखी है वो संभल जाएगी, क्योंकि ज़्यादा ऊर्जा से भी हम अपने पैर में खुद कुल्हाड़ी मार लेते हैं। ज़्यादा ऊर्जा से काम करेंगे तो कुछ ऐसी बात उत्साह में बोल देंगे जो कि सामने वाले को हर्ट करेगी। फिर वो चाहे माता पिता के साथ हो, चाहे परिवार के साथ हो, समाज में कोई दोस्त के साथ हो, अपने नाइबर्स के साथ में हो, या फिर अपने कार्य क्षेत्र में किसी पार्टनर के साथ हो या पति पत्नी के साथ हो। एक्स्ट्रा ऊर्जा आज आप में दिख रही है, काम आपके बनते नज़र आ रहे हैं, खुद में विश्वास तो आप में होता ही है। बस अपने कामों पर नियंत्रण रखिए, अपनी सोच पर नियंत्रण रखिए, थोड़ा सा सब्र कीजिए, आपको सब कुछ मिलेगा। लविंग रिलेशनशिप देखा जाए तो सही है, लेकिन आप अपनी बात मनवाने की कोशिश मत करिएगा, आज फंस जाओगे और आपको बहुत ज़्यादा गिफ्ट वगैरह देकर अपने लाइफ पार्टनर को बाद में मनाना पड़ेगा। अननेसेसरी खर्चे थोड़े से आपके दिख रहे हैं, तो इन खर्चों से भी आप थोड़ा सा संभल के रहिएगा, अननेसेसरी खर्चे मत करिएगा। कुटुंब में कुछ अच्छा आपका, जैसे कोई अच्छी फेस्टिवल या फिर कोई पाठ पूजा का आपका कार्यक्रम के बारे में आप आज सोच सकते हैं, वो जो आप काम करोगे उससे आपको सफलता अवश्य मिल जाएगी। वैसे भी आज सिद्धि योग भी है, अमृत योग भी है, तो आज किया हुआ कोई भी काम अति उत्तम है, आपको सफलता बहुत अच्छी मिलेगी। आपका कलर ग्रीन है और लकी अंक आपका सिक्स है। अब मैं बात कर लेती हूँ सिंह राशि के बाद कन्या राशि की। कन्या राशि वालों, बैलेंसिंग आप हर चीज़ में कर लेते हो। आज आपके महत्वपूर्ण जो भी काम है वो सिद्ध होने जा रहे हैं, आपकी जो इच्छाएं हैं वो पूरी होने जा रही हैं। बस अपने आप पे विश्वास रखिए, प्रकृति पे विश्वास रखिए और अपने जो कर्म आप कर रहे हैं वो करते रहिए। आपको अगर पीछे से आकर कोई डीमोटिवेट आज करने की कोशिश करेगा, बिल्कुल भी मत सुनिएगा। लापरवाही और जल्दबाजी भूल कर भी आज मत करिएगा, ये दोनों चीज़ों से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अपने मन की सुनिए, मेडिटेशन करिए ताकि आपको अपनी एनर्जी जो है वो आप तक सही सलामत रहे, कोई दूसरा इंसान उस एनर्जी का मिस यूज़ ना कर सके। क्योंकि कई बार ऐसे होता है जब सामने वाले को पता होता है कि हम ज़्यादा भावुक हैं या फिर हम ज़्यादा लापरवाह या जल्दबाजी में कोई काम करते हैं, तो आपके अपने मित्र हो सकते हैं, कार्यक्षेत्र में आपके अपने कलीग्स हो सकते हैं, बिजनेस सेक्टर में आपके अपने लेबर हो सकते हैं, और स्टूडेंट की बात करूँ तो आपके अपने मित्र हो सकते हैं जो आपका काम खराब करने की कोशिश करेंगे आज। इसीलिए लापरवाही से काम बिल्कुल नहीं करना है, सोच समझ के काम करना है, आपके काम बनते चले जाएंगे।
लविंग रिलेशनशिप की बात करूँ तो खिटपिट होने की पूरी हंड्रेड वन परसेंट चांसेस है, ब्रेकअप तक हो सकता है, इसीलिए लापरवाही बिल्कुल भी मत करिएगा, सोच समझ के बात करिएगा और अपने लाइफ पार्टनर को टाइम दीजिए, आपके लिए सही होगा। मैरिड लाइफ की बात करूँ तो समय नॉर्मल जाएगा। आज आप कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें बना के अपने पति को या पति भी अपने पत्नी के साथ किचन में खाना बना के एक दूसरे को सहयोग कर सकते हैं। इससे आपके बहुत अच्छे रिलेशंस बनेंगे, मजबूत होंगे। और माँ गौरी को खीर का निवेद के साथ भोग ज़रूर दीजिएगा, अर्पित करिएगा और माता रानी के दर्शन करने जाइएगा। आपकी मैरिड लाइफ बहुत सुखद होगी। संतान की प्राप्ति करना चाहते हैं तो भी यही काम करिएगा। आपका जो लकी कलर है वो सेवन है और लाइट ग्रीन कलर के आज आप वस्त्र पहन सकते हैं। मैरिड महिलाएं लाइट ग्रीन कलर की अगर कांच की चूड़ियां पहने और माता गौरी को अर्पण करें, बहुत सही रहेगा। आप अगर पॉलिटिक्स में हो तो भी आज आपका डंका बजेगा। मीन्स कि आप जो काम करोगे, जो डिसीजन लोगे, जो आप बातचीत करोगे, वो आज आपकी हंड्रेड परसेंट सुनवाई हो जाएगी और आपके सभी काम बनेंगे। मीडिया की फील्ड के रिलेटेड हो, शेयर मार्केटिंग में हो, बैंकिंग में जो भी काम कर रहे हो, प्रमोशन होने के चांसेस है। प्रमोशन अभी नहीं होगी, वन मंथ के बाद होगी, लेकिन काम आपने आज से ही शुरू कर देना। अगर आप कुछ सोच रहे थे कि मैं कुछ एक्स्ट्रा कर लूँ अपनी लाइफ में, अगर आपकी नौकरी चली गई है तो टेंशन लेने की मत सोचिए, साथ में कुछ पार्ट टाइम काम करिए और नौकरी पाने के प्रयास करिए, आपको सफलता मिलेगी। और आपको अपने लाइफ पार्टनर का सहयोग के साथ साथ आपके ससुराल पक्ष से भी आपको मदद मिल सकती है। आपका अपना आत्मविश्वास बढ़ा रहे, परमेश्वर से मैं ये प्रार्थना करती हूँ। और फ्रेंड्स, मैं ये जो राशियाँ बता रही हूँ, चंद्र राशि बता रही हूँ, जहाँ पर आपकी कुंडली में चंद्र जिस राशि में जिस घर पे बैठे हो वो आपकी चंद्र राशि होती है। अगर आपको देखनी नहीं आती है आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं या फिर मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, अपनी बर्थ डिटेल मैं आपको बता दूंगी। ओके फ्रेंड्स, जय जय श्री राधे कृष्णा। अपना ख्याल रखिएगा।